हेलो आल, आज मैं आपको स्कूटी कैसे चलाए और स्कूटर चलाने से पहले कुछ आवश्यक बाते मैं आपको आज इस वीडियो में बताने वाली हूँ इस युक की सबसे अनमोल यादगर चीजों में से एक, जिसे कई लोग जीवन भर याद रखेंगे, वो है स्कूटी चलाना सोभग्य से स्कूटी चलाना सिखना बेदासन काम है, जिसके लिए अधिकाइश लोगों को ज़्यादा मेहनत करनी नहीं पड़ती है अक्सर स्कूटी की सवारी की तुलना साइकल की सवारी से की जाती है, स्कूटी चलाना सिखना आना चाहिए, इसलिए हमें साइकल आना जरूरी है लेकिन साइकल भी नहीं आती है, तो आप स्कूटी सीख सकते हो पुटी सीखने से पहले आपको आवश्चक जो शर्ते होती है वो ध्यान में रखनी पड़ेगी बीमा पॉलिसी मोटर वहान अधिनेयम प्रत्यक सवार के लिए दुरगटना किस्तिति में तीसरे वक्ति या वहान को होएन उक्सान को कवर करने के लिए एक तुरुतिय वक्षबाइक बीमा पॉलिसी लेना अनिवार्य बनता है हाला कि आत्म सुरक्षा के लिए इस कवर को बढ़ाने की हमेशा अनुसांशा की जाती है स्कूर्टी वहान के लिए आपका बीमा किसी अप्रत्यक शिक दुरगटना की स्तिति में वित्य सुरक्षा जाल के रूप में कार्य कर सकता है स्कूटी वहानों के लिए बिमा या नुश सुनेशित करने के लिए डिजाइन किया गया है हेलमेट मोटर वहान अदिनियम के अनुसार किसी भी प्रकार की मोटर साइकल चलाती समय प्रत्तिक सवार को सुरक्षे के लिए हेड गेर पनना चाहिए हाला कि यह केवलेक नियम से कही अधिक है क्योंकि हेलमेट एक सुरक्षा कवच के रूप में कार्य करता है जो सीर को गंभिर चोट लगने से बचाता है भारत में हर साल सडक दूरगटनाओं की बढ़ती संख्या को देखते होई शुर्वाती और अनुभवी सवारों के लिए उपरोक्त आवशक्ताय निवारिया है यही कारण है कि स्कूटी ड्राइविंग सीखने से पहले प्रत्तिक सवार को एक अच्छी गुनवत तवाले हिलमेट और एक र्यापक बाइक भीमा पॉलिसी में निवेश करना चाहिए स्कूटर कैसे चलाएं? जैसे कि पहले बताया गया स्कूटर चलाना साइकल चलाने से समान है एक बार जब आप जान जाते है कि स्कूटर पर खुद को कैसे संतुलित करना है तो बाकी सब आसान हो जाता है एक साधरन स्कूटर पर कोई गियर नहीं होता है इसलिए सवारों को केवल दो चीजों पर विचार करना होता है एक्सिलेटर और ब्रेक उटी सड़क पर कैसे चलाने अपने दोनों हाथों को स्कूटर की सलाखों पर मजबूत से टिका कर अपने वाहन को माउंट करे आदर्श रूप से आपके दोनों पैर जमीन को चूने चाहिए लेकिन एदी आपकी लंबाई छोटी है तो आप बस थोड़ आगे की और जुख सकते है ताकि संतुलन बनाए रखना आसान हो जाए आम तोर पर स्कूटर को उसके साइड स्टेंड पर रखा जाता है और सवारी शुरू करने से पहले सुनिशित करें कि स्टेंड को अपने बाई पैर का उपयोग करके कीक करके हटा दिया जाए आपने अकसर देखा होगा कि लोग अपना साइड स्टेंड हटाना भूल जाते हैं इसलिए यह जाचने की आदत बनना जरूरी है अपने स्कूटर के की होल में चाबी डाले और चाबी को तब तक घुमाएं जब तक स्कूटी ओन मोर में ना आए नई स्कूटी में आपको चाबी को एक से अधिक बार गुमाने की आवशक्ता हो सकती है क्योंकि दूसरी बार आपके स्कूटर के स्टोरिज को अन्लॉक करने के लिए होती है है अब बाए ब्रेक को पकड़ कर और अपनी गाड़ स्कूटी पर स्टार्ट बटन दबा कर इंजन को चालू करें ऐसे ही स्कूटर स्टार्ट होने के लिए गड़ गड़ाता है आप ब्रेक जारी कर सकते हैं और एक्सिलेटर को दाहिने हाथ पर थोड़ा गुमा सकते हैं, जैसे ही टॉर्क बढ़ेगा, आपका स्कूटर आगे बढ़ना शुरू कर देगा, जब आप शुरू में एक्सिलेटर गुमाते हैं, तो अपनी स्कूटी की गती मापने के लिए इसे दिरे-दिरे और सावधनी से करना महत्वो पुरूना है, जैसे ही बाइक धीरे-दिरे गती पकड़ती है, आप अपने पैरों को जमीन से उठा सकते हैं, और उन्हें अपने स्कूटर के डिक पर रख सकते हैं, मुनने के लिए आपको केवल उस तरप को जुखना होगा, जिस तरप आप मुनना चाहते और हेंडल फचलित रूप से उस दिशा में मुड़ जाएगा, हलाकि यदि आपकी गती धीमी है, तो आपको हेंडल को अपने हाथों से घुमाना होगा, आपको आज का मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करते जरूर बतना, अभी तक आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो प्रीज सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना